नमस्कार दोस्तों, welcome to career education. Career education में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज हम लोग जिस टॉपिक पर बात करेंगे उस टॉपिक का नाम है विभिन्न प्रकार की कृषि विधियाँ। बिल्कुल दोस्तों आप सही सुने, विभिन्न प्रकार की कृषि विधियाँ जो हैं वो किससे संबंधित हैं, इसी टॉपिक पर आज हम लोग इस वीडियो में बात करेंगे। दोस्तों इस वीडियो से आपके हर एक एग्जाम में सवाल देखने को मिलेगा, तो आप एक एक सवाल का इम्पोर्टेंट समझिए और अच्छे से तैयारी कीजिए। ओके दोस्तों, चलिए बिना देरी किए हुए हम लोग डायरेक्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। एक नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि सेरीकल्चर जो है वो आपको किससे संबंधित है। सेरीकल्चर जो है वो आपको किससे संबंधित है, तो रेशम कीट पालन से संबंधित है। सेरीकल्चर जो है वो आपको रेशम कीट पालन से संबंधित है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। एपीकल्चर जो है वो आपको किससे संबंधित है। एपीकल्चर जो है वो आपको मधुमक्खी पालन से संबंधित है। एपीकल्चर जो है वो आपको मधुमक्खी पालन से संबंधित है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। पीसी कल्चर जो है वो आपको किससे संबंधित है। पीसी कल्चर जो है वो आपको मत्स्य पालन से संबंधित है। पीसी कल्चर जो है वो आपको मत्स्य पालन से संबंधित है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। फ्लोरिकल्चर जो है वो आपको किससे संबंधित है। फ्लोरिकल्चर जो है वो आपको किससे संबंधित है, तो फूलों का उत्पादन से संबंधित है। फ्लोरिकल्चर जो है वो आपको फूलों का उत्पादन से संबंधित है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि विटीकल्चर जो है वो आपको किससे संबंधित है। विटीकल्चर जो है वो आपको अंगूर की खेती से संबंधित है। विटीकल्चर जो है वो आपको अंगूर की खेती से संबंधित है। ओके तो दोस्तों चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में आ रहा है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट करके बताइए कि वीडियो आपको कैसे लगी। दोस्तों अभी तक आप इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए। दोस्तों अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो मैं टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहां से आपको इसका पीडीएफ मिल जाएगा। ओके दोस्तों चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको कह रहा है कि वर्मी कल्चर जो है वो आपको किससे संबंधित है। वर्मी कल्चर जो है वो आपको किससे संबंधित है, तो केंचुआ पालन से संबंधित है। वर्मी कल्चर जो है वो आपको केंचुआ पालन से संबंधित है। ओके चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। पोमोकल्चर जो है वो आपको किससे संबंधित है। पोमोकल्चर जो है वो आपको किससे संबंधित है, तो फलों का उत्पादन से संबंधित है। पोमोकल्चर जो है वो आपको फलों का उत्पादन से संबंधित है।
ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। ओलेरी कल्चर जो है वो आपको किससे संबंधित है? ओलेरी कल्चर जो है वो आपको किससे संबंधित है? तो सब्जियों का उत्पादन से संबंधित है। ओलेरी कल्चर जो है वो आपको सब्जियों का उत्पादन से संबंधित है। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि हॉर्टिकल्चर जो है वो आपको किससे संबंधित है? हॉर्टिकल्चर जो है वो आपको किससे संबंधित है? तो बागवानी से संबंधित है। हॉर्टिकल्चर जो है वो आपको बागवानी से संबंधित है। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। एरोपोटिक्स, एरोपोटिक जो है वो आपको किससे संबंधित है? एरोपोटिक जो है वो आपको किससे संबंधित है? तो हवा में पौधों को उगाने से संबंधित है। एरोपोटिक जो है वो हवा में पौधों को उगाने से संबंधित हैं। एरोपोटिक जो है वो आपको हवा में पौधों को उगाने से संबंधित हैं। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि हाइड्रोपोनिक्स जो हैं वो किससे संबंधित हैं? हाइड्रोपोनिक्स जो हैं वो किससे संबंधित हैं? तो जल में पौधों को उगाने से संबंधित हैं। हाइड्रोपोनिक्स जो हैं वो आपको जल में पौधों को उगाने से संबंधित हैं। दोस्तों हाइड्रोपोनिक्स जो हैं वो आपको जल में पौधों को उगाने से संबंधित हैं। ओके दोस्तों, इतना क्वेश्चन था। मैं उम्मीद करता हूं कि क्वेश्चन आपको टोटल याद हो गया होगा। दोस्तों अगर आपको टोटल क्वेश्चन याद नहीं हुआ है तो आप इस वीडियो को फिर से देखिए, आपके लिए एक एक सवाल इम्पोर्टेंट है। ओके दोस्तों, आपसे मैं नेक्स्ट वीडियो में मिलता हूं। तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय दोस्तों।